उसके लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। इन क्वेश्चनों का आप लास्ट तक जरूर देखना, साथ ही इस वीडियो को लाइक कर अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर करना। आज का जो पहला क्वेश्चन है वो है राजस्थान में बहुधा सूखा एवं अकाल पड़ने का आधारभूत मुख्य कारण क्या है। राजस्थान के अंदर जो बहुधा सूखा पड़ता है, अकाल पड़ता है, उसका मुख्य कारण क्या है? तो अरावली का दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर स्थित होना एक मुख्य कारण है राजस्थान के अंदर सूखा पड़ना और अकाल पड़ना। अगला जो क्वेश्चन है, रेगिस्तान में उत्पन्न वायु भंवर क्या कहलाता है? रेगिस्तान के अंदर जो वायु भंवर उड़ते हैं उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें बबूलिया बोला जाता है। अत्यधिक गर्मी के कारण वायुमंडल में कहीं कहीं संवहनिक धाराओं की उत्पत्ति हो जाती है, जिससे वायु की भंवर व चक्रवात उत्पन्न होते हैं, इन्हें बबूलिया बोलते हैं। बबूलिया से प्रभावित क्षेत्र है उत्तरी पश्चिमी राजस्थान, गंगानगर, बीकानेर और बाड़मेर। सर्वाधिक बबूलिया बीकानेर जिले में आता है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में जुलाई माह के वायु दाब मानचित्र में नौ सौ निन्यानवे मिलीबार रेखा किन किन जिलों से होकर के गुजरती है? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। नौ सौ निन्यानवे जो मिलीबार रेखा है वो किन किन जिलों से होकर के गुजरती हैं? जालोर, पाली, अजमेर और टोंक जिले से होकर के गुजरती हैं। नौ सौ सत्तानवे जो मिलीबार रेखा है वह जैसलमेर, बीकानेर और गंगानगर जिले से गुजरती हैं। और उन्नीस सौ सॉरी नौ सौ अट्ठानवे मिलीबार रेखा है वह बाड़मेर, जोधपुर, नागौर, चूरू जिले से होकर के गुजरती है। नौ सौ निन्यानवे जो मिलीबार रेखा है वह जालोर, पाली, अजमेर, टोंक जिले से गुजरती है। बाकी हजार जो मिलीबार रेखा है वह सिरोही, उदयपुर, प्रतापगढ़, झालावाड़ जिले से गुजरती हैं। इनसे एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है, ये क्वेश्चन भी पूछा गया है। और बाकी जो ये व्याख्या में जितने भी क्वेश्चन बन रहे हैं ये सभी क्वेश्चन पूछे गए क्वेश्चन हैं। अगला क्वेश्चन है, थार के मरुस्थल में न्यून वर्षा का कारण जिन पवनों की अरावली अरावली के साथ समानांतरण है वे कौन सी हैं? तो अरब सागरीय मानसून। अगले अगला जो क्वेश्चन है उससे पहले व्याख्या है कि अरब सागर जो मानसून है वह थार के मरुस्थल में न्यून वर्षा का कारण है, एक मुख्य कारण रहता है कि अरावली के जो समानांतर गुजर जाती है पवनें, उसकी वजह से थार में मरुस्थल में न्यूनतम बारिश होती है। ये अरब सागरीय मानसून आता है जो अरावली के बराबर में ही यानी समांतर में गुजर जाता है आगे, लेकिन राजस्थान में बारिश नहीं करता है। राजस्थान में दो प्रकार की मानसूनी पवनें अरब सागर की दक्षिणी पश्चिमी मानसून तथा बंगाल की खाड़ी की दक्षिणी पूर्वी मानसून पवनें आकर्षित होती हैं, क्योंकि अरावली की स्थिति के कारण अरब सागरीय मानसूनी पवनें बिना किसी अवरोध के कारण सीधी निकल जाती है और दक्षिणी पूर्वी मानसून यहाँ पहुंचने से पूर्व अपनी आर्द्रता है वो समाप्त कर देता है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के जिस जिले में इक्कीस जून को सूर्य की सीधी किरणें पड़ती है तो वह कौन सा जिला है? बांसवाड़ा जिला में सूर्य की इक्कीस जून को सूर्य की सीधी किरणें पड़ती है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की किस झील को टोड रॉक के रूप में जाना जाता है? टोड रॉक नक्की झील को कहते हैं जो अजमेर जिले में है।
अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी झील उदयपुर में नहीं है? उदयपुर में नहीं है। राजसमंद, फतेह फतेह सागर है, उदय सागर है, पिछोला है, लेकिन राजसमंद नहीं है, राजसमंद जिले में ही है राजसमंद झील। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की पवित्र झील कौन सी है? पुष्कर झील है, अजमेर जिले के अंदर जो राजस्थान की एक पवित्र झील मानी जाती है, पुष्कर से ग्यारह किलोमीटर दूर है। हिंदुओं के तीर्थ राज के रूप में प्रसिद्ध पुष्कर झील में बावन घाट बनाए गए हैं। सबसे बड़ा घाट है महात्मा गांधी घाट, जिसे गो घाट भी बोला जाता है। यहाँ पर भारत का एकमात्र ब्रह्मा जी का मंदिर भी है और पुष्कर झील पर प्रतिवर्ष कार्तिक शुक्ल एकादशी से पूर्णिमा तक मेला भी लगता है। ये इंपॉर्टेंट है, कार्तिक शुक्ल एकादशी से पूर्णिमा तक मेला भी लगता है। अगला क्वेश्चन है, फोय सागर झील कहाँ पर स्थित है? फोय सागर झील अजमेर जिले में है और इस झील के निर्माण में अंग्रेज थे, वो फोए फोए थे अंग्रेज, इसलिए इस झील का नाम भी फोय सागर पड़ गया। और अठारह सौ इक्यानवे बानवे में अकाल राहत कार्यों के तहत करवाया गया था। ये झील बांडी नदी पर स्थित है, ये इंपॉर्टेंट है, बांडी नदी पर स्थित है फोय सागर झील अजमेर जिले में। गड़सीसर सरोवर कहाँ स्थित है? गड़सीसर सरोवर जैसलमेर जिले में स्थित है। सेकंड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है। इस इसका निर्माण है, गड़सीसर सरोवर का निर्माण है वो जैसलमेर में राव रावल जो गड़सी सिंह थे उन्होंने करवाया था। यहाँ पर टिल्लों की पोल मुख्य द्वार है तथा किनारे पर जैसलमेर लोक संस्कृति संग्रहालय भी स्थित है। अगला क्वेश्चन है, कोलायत झील कहाँ पर स्थित है? कोलायत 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 जो झील है वह बीकानेर जिले में स्थित है। सेकंड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है। ये बीकानेर जिले में राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या पंद्रह पर स्थित है और एक प्राकृतिक झील है। यहाँ पर सांख्य दर्शन के प्रणेता कपिल मुनि की तपोस्थली भी रही है, जहाँ पर प्रतिवर्ष कार्तिक पूर्णिमा को मेला भरता है। कार्तिक पूर्णिमा को मेला भरता है, कपिल मुनि की झील है। अगला क्वेश्चन है, राजसमंद झील का निर्माण महाराणा राज सिंह ने कब करवाया था? यह भी सेकंड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है। राजसमंद झील का निर्माण राज सिंह ने सोलह सौ अस्सी में करवाया था, सोलह सौ अस्सी एडी में करवाया था। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की कौन सी झील से प्राप्त नील हरित शैवाल से एन टू युक्त खाद प्राप्त होती है? सेकंड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन एस एस टी में। तो राजस्थान के अंदर ऐसी कौन सी झील है जिससे नील हरित शैवाल से एन टू खाद प्राप्त होती है, नाइट्रोजन युक्त खाद है वो प्राप्त होती है? तो मोती झील भरतपुर जिले से एन टू युक्त खाद है वो प्राप्त होती है। नील हरित शैवाल भी प्राप्त होती है इस झील से, मोती झील भरतपुर जिले में है। अगला क्वेश्चन है, राज्य में संगमरमर का सर्वाधिक उत्पादन होता है। राजस्थान के अंदर सर्वाधिक संगमरमर का उत्पादन राजसमंद जिले से होता है। देश में राजस्थान का घिया पत्थर के उत्पादन में कौन सा स्थान है? घिया पत्थर में राजस्थान का प्रथम स्थान आता है। राजस्थान से चूना एवं चूना पत्थर का आयात करने वाला राज्य कौन सा है? तो महाराष्ट्र एवं गुजरात है। राजस्थान से चूना व चूना पत्थर आयात करता है महाराष्ट्र व गुजरात। अगला क्वेश्चन है, करौली जिला किसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो लाल पत्थर के लिए करौली को जाना जाता है। सीकर में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला खनिज कौन सा है? तो कैल्साइट है, वो राज, राजस्थान के सीकर जिले से सर्वाधिक निकाला जाता है कैल्साइट। अगला क्वेश्चन है, संगमरमर की सबसे बड़ी प्रसिद्ध मंडी है वो कहाँ पर है? संगमरमर की सबसे बड़ी प्रसिद्ध मंडी है वो किशनगढ़ जिले अजमेर में है।
राजस्थान के किस जिले में टंगस्टन पाया जाता है? यह सेकंड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है, आरपीएससी में पूछा गया क्वेश्चन है, आर टेट में पूछा गया क्वेश्चन है कि जो टंगस्टन है वो राजस्थान में किस जिले से निकाला जाता है? तो नागौर जिले से टंगस्टन सर्वाधिक निकाला जाता है। डेगानी डेगाना जो भाकरी खान है, डे, डेगाना भाकरी खान है नागौर में, वहां से टंगस्टन निकाला जाता है। वालदा क्षेत्र यानी सिरोही के अंदर वालदा गांव है जहां पर राजस्थान में टंगस्टन विकास निगम द्वारा खनन कार्य किया जा रहा है। उसके बाद में आता है राजस्थान में टंगस्टन वुल्फ्रेमाइट अयस्क से प्राप्त होता है। टंगस्टन है वो वुल्फे वुल्फ्रेमाइट अयस्क से प्राप्त होता है। अगला क्वेश्चन है स्टील ग्रेड चूना पत्थर के लिए प्रसिद्ध जिला कौन सा है? स्टील ग्रेड के लिए जैसलमेर जिला प्रसिद्ध है और सेकंड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है। राज्य में सर्वाधिक चूना पत्थर का उत्पादन चित्तौड़गढ़ जिले में होता है और चुन चूना पत्थर तीन वर्ग में प्राप्त होता है। एक तो होता है सीमेंट ग्रेड, एक होता है केमिकल ग्रेड, एक होता है स्टील ग्रेड। सीमेंट ग्रेड की बात करें तो चित्तौड़गढ़, बूंदी, पाली जिले में होता है। बाकी केमिकल ग्रेड की बात करें तो नागौर, जोधपुर में सर्वाधिक होता है। स्टील ग्रेड की बात करें तो सोनू क्षेत्र जैसलमेर में और चित्तौड़गढ़ में सर्वाधिक उत्पादन होता है। अगला जो क्वेश्चन है चौदह N E L P blocks, one G V blocks, two nomination blocks एवं चार सी बी एम ब्लॉक्स संबंधित है, तो ये पेट्रोलियम अन्वेषण से संबंधित है। राजस्थान में खनिज तेल का सबसे अधिक उत्पादन करने वाला तेल क्षेत्र का नाम क्या है? राजस्थान में खनिज तेल का सबसे अधिक उत्पादन करने वाले तेल क्षेत्र का नाम है मंगला, जो बाड़मेर में स्थित है। सेकंड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है। राणा सांगा ने किस युद्ध में बाबर की सेना को हराया था? राणा सांगा ने किस युद्ध में बाबर की सेना को हराया था? सेकंड ग्रेड दो हज़ार दस में पूछा गया क्वेश्चन है। एग्रीकल्चर ऑफिसर दो हज़ार तेरह में पूछा गया क्वेश्चन है। तो राणा सांगा ने बयाना के युद्ध में बाबर की सेना को हराया था और बयाना का जो युद्ध हुआ था वो हुआ था पंद्रह सौ सत्ताईस में और बयाना फिलहाल है वो भरतपुर जिले में है। इस युद्ध में राणा सांगा की विजय हुई थी और बाबर की हार हुई थी। अगला जो क्वेश्चन है, उदय सिंह के साथ चित्तौड़ छोड़ने के पश्चात पन्ना को किस स्थान पर आश्रय प्राप्त हो सका था? उदय सिंह के साथ चित्तौड़ छोड़ने के पश्चात पन्ना को किस स्थान पर आश्रय प्राप्त हुआ था? यानी उदय सिंह के साथ ने पन्ना ने चित्तौड़ छोड़ा था तो वह कौन से स्थान पर जाकर के रहने लगे थे? तो कुंभलगढ़ दुर्ग में रहने लगे थे। सेकंड ग्रेड दो हज़ार दस में पूछा गया क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, सोलह सौ उन्यासी में मुगल सम्राट औरंगजेब तथा राणा राज सिंह के मध्य उत्पन्न कटुता का प्रमुख कारण क्या था? सोलह सौ उन्यासी में मुगल सम्राट औरंगजेब तथा राणा राज सिंह के मध्य उत्पन्न कटुता का मुख्य कारण क्या था? दो हज़ार दस में पूछा गया क्वेश्चन है सेकंड ग्रेड में। कारण यह था कि राणा राज सिंह द्वारा औरंगजेब की हिंदू विरोधी नीति का प्रतिरोध करना यह एक मुख्य कारण था। राणा राज सिंह द्वारा औरंगजेब की हिंदू विरोधी नीति का प्रतिरोध किया था, इसलिए सोलह सौ उन्यासी में मुगल सम्राट औरंगजेब तथा राणा राज सिंह के मध्य कटुता उत्पन्न हो चुकी थी। अगला जो क्वेश्चन है, औरंगजेब इस्लाम का कट्टर सॉरी इसकी व्याख्या है, औरंगजेब इस्लाम का कट्टर समर्थक था और सोलह सौ उनहत्तर में उसने हिंदुओं के मंदिरों और पाठशालाओं का तोड़ने की अनुमति दी थी और साथ में सोलह सौ उन्यासी में उसने हिंदुओं पर जजिया कर भी लगा दिया था। इन सभी घटनाओं के फलस्वरूप राज सिंह ने औरंगजेब का विरोध करना शुरू कर दिया था, इसलिए इनका एक प्रतिरोध हुआ था। तो ये इसकी व्याख्या थी कि राज सिंह ने औरंगजेब का विरोध किया था क्योंकि मंदिर तोड़ रहे थे, पाठशालाएं तोड़ रहे थे, हिंदुओं पर जजिया कर भी लगाया था। अगला जो क्वेश्चन है, चित्तौड़ का राणा रतन सिंह था। चित्तौड़ का राणा रतन सिंह गुहिल वंशीय शासक था, गुहिल वंशीय शासक था। अगला जो क्वेश्चन है, अकबर द्वारा महाराणा प्रताप से मैत्री स्थापित करने के लिए गठित तृतीय शिष्टमंडल का नेतृत्व किसने किया था? तो भगवंत दास ने नेतृत्व किया था। अगला जो क्वेश्चन है, राणा सांगा व बाबर के मध्य निर्णायक युद्ध कब हुआ था? राणा सांगा व बाबर के मध्य निर्णायक युद्ध पंद्रह सौ सत्ताईस में हुआ था। और ये question second grade R A S second grade दो हज़ार दस ग्यारह पुलिस में पूछा गया क्वेश्चन है, तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। राणा सांगा और बाबर के मध्य निर्णायक युद्ध जो खानवा का युद्ध हुआ था सत्रह मार्च पंद्रह सौ सत्ताईस को खानवा के मैदान में राणा सांगा और बाबर की सेनाओं के मध्य युद्ध हुआ था, जिसमें बाबर की हार हुई थी। अगला जो क्वेश्चन है, निम्न में से कौन से राजपूत सरदार खानवा के युद्ध में बाबर के विरुद्ध राणा सांगा के पक्ष में लड़े थे? सही उत्तर का हमें चयन करना है। तो राजा भारमल, इडर व वीरमदेव मेड़तिया ये दोनों लड़े थे, तो एक दो ऑप्शन है वो सही है। कर्नल जेम्स टोड के अनुसार खानवा के युद्ध में राणा सांगा की सेना में तिहत्तर उच्च श्रेणी के राजा व नौ राव एवं एक सौ चार बड़े सरदार शामिल थे खानवा के युद्ध में। अगला क्वेश्चन है, चित्तौड़गढ़ आक्रमण के समय अलाउद्दीन खिलजी के साथ कौन सी कौन सा कवि था? चित्तौड़गढ़ में आक्रमण हुआ था उस समय अलाउद्दीन खिलजी के साथ में अमीर खुसरो था, जो एक कवि था अमीर खुसरो। यह बात तेरह सौ तीन की है। अलाउद्दीन खिलजी ने मेवाड़ के राणा रतन सिंह पर आक्रमण किया था और इस दौरान सुल्तान के साथ प्रसिद्ध लेखक कवि अमीर खुसरो भी था। खजाइन उल फतुह में अमीर खुसरो ने इस युद्ध का आंखों देखा वर्णन भी किया है। अगला क्वेश्चन है, हरमाड़ा का युद्ध कब हुआ था? हरमाड़ा का युद्ध कब हुआ था? शेरशाह के सेनानायक हाजी खां और उदय सिंह के मध्य हुआ था। शेरशाह के सेना नायक हाजी खां और उदय सिंह के मध्य हरमाड़ा का युद्ध हुआ था। पंद्रह सौ सत्तावन में उदय सिंह व मेवाड़ के हाजी खां के मध्य हरमाड़ा का युद्ध हुआ, जिसमें हाजी खां की विजय हुई थी। अगला क्वेश्चन है, किस किले को जीतने के क्रम में अकबर को जयमल एवं फतेह के प्रबल विरोध का सामना करना पड़ा था? किस युद्ध को जीतने के क्रम में अकबर को जयमल एवं फतेह के प्रबल विरोध का सामना करना पड़ा था? तो चित्तौड़ में। अगला जो क्वेश्चन है, जोधपुर में आर्य समाज की स्थापना किसके शासक के शासनकाल में की गई थी? जोधपुर में आर्य समाज की स्थापना महाराजा जसवंत सिंह द्वितीय के काल में की गई थी। फर्स्ट ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, महाराणा प्रताप ने कितने वर्षों तक शासन किया था? महाराणा प्रताप ने चौबीस वर्षों तक शासन किया था। पंद्रह सौ बहत्तर से लेकर के पंद्रह सौ सत्तानवे तक महाराणा प्रताप ने शासन किया था। अगला क्वेश्चन है, महाराणा प्रताप के समय अकबर ने शाहबाज खां को कितनी बार मेवाड़ पर आक्रमण के लिए भेजा था? तो महाराणा प्रताप के समय अकबर ने शाहबाज खां को तीन बार मेवाड़ पर आक्रमण करने के लिए भेजा था। अगला क्वेश्चन है, अलाउद्दीन खिलजी के जालोर विजय के समय वहां का शासक कौन था? तो अलाउद्दीन खिलजी ने जब जालोर पर विजय किया था तो जालोर में कान्हड़देव का शासक था। अगला जो क्वेश्चन है, अलाउद्दीन खिलजी ने रणथंभौर पर आक्रमण क्यों किया, किया था? क्योंकि हमीर द्वारा सुल्तान के विद्रोहियों को शरण दी थी, इसलिए अलाउद्दीन खिलजी ने रणथंभौर पर आक्रमण किया था। और रणथंभौर के शासक हमीरदेव ने मंगोल विद्रोहियों मोहम्मद शाह एवं कहबरू को अपने यहाँ शरण दी थी। अगला जो क्वेश्चन है, ग्यारह सौ इक्यानवे और बानवे में तराइन के युद्ध में किस चौहान शासक को आक्रमणकारी साहिबुद्दीन गोरी से लड़ना पड़ा था? तो पृथ्वीराज तृतीय चौहान शासक था पृथ्वीराज तृतीय। ये सेकंड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, रणथंभौर के हमीरदेव के विरुद्ध किस मुस्लिम सेनानायक ने खिलजी सेना का नेतृत्व किया था? तो नुसरत खान ने खिलजी सेना का नेतृत्व किया था रणथंभौर के हमीरदेव के विरुद्ध जब युद्ध हुआ था उस समय। अगला क्वेश्चन है, अलाउद्दीन के आक्रमण के समय रणथंभौर का शासक कौन था? हमीरदेव चौहान था रणथंभौर का शासक जब अलाउद्दीन खिलजी ने रणथंभौर पर आक्रमण किया था। सेकंड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है, अलाउद्दीन खिलजी ने तेरह सौ एक में रणथंभौर पर आक्रमण किया और इस युद्ध में हमीर के सेनापति रणमल व रत्तीपाल के विश्वासघात के कारण हमीर पराजित हुआ था, जिसके फलस्वरूप उसकी महारानी रंगदेवी ने राजस्थान के इतिहास का प्रथम जौहर किया था। और हमीर के बारे में एक कहावत है कि तिरिया तेल हमीर हट चढ़े न दूजी बार। अगला क्वेश्चन है, किस चौहान शासक ने अजमेर को सबसे पहले अपनी राजधानी बनाया था? सेकंड ग्रेड दो हज़ार दस में पूछा गया क्वेश्चन है, अजय राज ने अजय राज एक चौहान शासक था जिसने अजमेर को सबसे पहले अपनी राजधानी बनाया था। अगला क्वेश्चन है, तराइन का द्वितीय युद्ध लड़ा गया था मोहम्मद गोरी व पृथ्वीराज चौहान तृतीय के मध्य लड़ा गया था। सेकंड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है, तराइन का द्वितीय युद्ध मोहम्मद गोरी पृथ्वीराज चौहान के मध्य लड़ा गया था। दो युद्ध हुए थे ग्यारह सौ इक्यानवे और ग्यारह सौ बानवे में।
सोनारगढ़ दुर्ग।
सोनारगढ़ दुर्ग है वो किस श्रेणी का दुर्ग है? दानवे दुर्ग दानव दुर्ग की श्रेणी का दुर्ग है सोनारगढ़ दुर्ग। राजस्थान के दुर्गों को प्रमुखतः छह भागों में बांटा गया है, यानी छह श्रेणियां बताई गई हैं। राजस्थान के अंदर अलग अलग दुर्ग हैं तो वो कौन कौन सी श्रेणी में आते हैं, छह श्रेणियां बताई गई हैं। गिरी दुर्ग जिनको पर्वत दुर्ग भी कहते हैं, चित्तौड़गढ़ में जो दुर्ग है एक कुंभलगढ़ दुर्ग है, मेहरानगढ़ दुर्ग है, अचलगढ़ दुर्ग है, तारागढ़ दुर्ग है, नाहरगढ़ आमेर का जो दुर्ग है, जयगढ़ दुर्ग है, शेरगढ़ दुर्ग है, ये सभी दुर्ग है वो गिरी दुर्ग की श्रेणी में आते हैं। तो चित्तौड़गढ़, कुंभलगढ़, मेहरानगढ़, अचलगढ़, तारागढ़, नाहरगढ़, आमेर का दुर्ग और जयगढ़, शेरगढ़, ये सभी गिरी दुर्ग है। उसके बाद में बात करें जल दुर्ग, जल से घिरा हुआ दुर्ग होता है वह जल दुर्ग कहलाता है। गागरोन झालावाड़ का दुर्ग है वो जल दुर्ग है। कालीसिंध व आहू नदी के संगम पर है। शेरगढ़ दुर्ग है वो बारह में है जो एक जल दुर्ग की श्रेणी में आता है। भैंसरोडगढ़ दुर्ग है चित्तौड़गढ़ में जो एक जल दुर्ग की श्रेणी में आता है। अगला क्वेश्चन है धानव दुर्ग। धानव दुर्ग वह होता है जिसके चारों ओर मरुस्थल से घिरा हुआ हो, जैसे बीकानेर का किला है वह एक धानव दुर्ग है, भटनेर का किला धानव दुर्ग है, जैसलमेर का किला धानव का दुर्ग है, नागौर का किला, चुरू का किला, बाड़मेर का किला, ये सभी धानव दुर्ग की श्रेणी में आते हैं। अगला है स्थल दुर्ग। स्थल दुर्ग की बात करें तो ईंटों व प्रस्तर से निर्मित दुर्ग होता है वह स्थल दुर्ग होता है। जूनागढ़ है बीकानेर का, पोकरण का किला है जैसलमेर वाला, ये दोनों स्थल दुर्ग है। उसके बाद में बात करें पारिख दुर्ग की। पारिख दुर्ग वह होता है जिसके चारों ओर गहरी खाई हो, जैसे लोहागढ़ का किला, भरतपुर का जो किला है लोहागढ़ का किला, वह पारिख दुर्ग की श्रेणी में आता है। उसके बाद में बात करें वन दुर्ग, चारों ओर वनों से घिरा हुआ दुर्ग होता है वह वन दुर्ग कहलाता है। और रणथंभौर का किला सवाईमाधोपुर के अंदर है, ये एक वन दुर्ग की श्रेणी में आता है। अगला क्वेश्चन है कुचामन कुचामन दुर्ग किस जिले में स्थित है? तो कुचामन की बात करें तो कुचामन एक नागौर में दुर्ग है, कुचामन दुर्ग। ये थर्ड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन सेकंड ग्रेड में पूछा गया है कि बीकानेर के प्रसिद्ध किले का निर्माणकर्ता किसे माना जाता है? यानी बीकानेर का जो जूनागढ़ दुर्ग है उसका निर्माण किसने किया था? तो राय सिंह ने किया था। बीकानेर के किले को जूनागढ़ दुर्ग के नाम से भी जाना जाता है और इस किले के दरवाजे पर जयमल व फतेह की गजारूढ़ मूर्तियां स्थित हैं। जयमल और फतेह की मूर्तियां भी हैं जूनागढ़ किले के आगे बीकानेर में। अगला जो क्वेश्चन है वह प्रसिद्ध राजपूत राजा कौन था जिसने राजस्थान में सर्वाधिक दुर्गों का जीर्णोद्धार व निर्माण करवाया था? राजस्थान का वह राजपूत राजा कौन था जिसने राजस्थान में सर्वाधिक दुर्ग बनाए थे? तो महाराणा कुंभा ने बताया है कि बत्तीस किलों का निर्माण करवाया था, यानी सर्व सर्वाधिक महाराणा कुंभा ने किले बनाए थे राजस्थान में, बत्तीस किलों का निर्माण कराया था। और महाराणा कुंभा एक प्रख्यात वास्तुविद भी थे। महाराणा कुंभा एक प्रख्यात वास्तुविद थे जिन्होंने बत्तीस किलों का निर्माण करवाया था। अगला क्वेश्चन है जल दुर्ग कहाँ पर है? जल दुर्ग है वो कालीसिंध आहू नदियों के संगम पर स्थित है। गागरोन का दुर्ग वह एक जल दुर्ग की श्रेणी में आता है। यह झालावाड़ जिले में स्थित है। ये दुर्ग आहू व कालीसिंध नदियों के संगम पर स्थित है। दुर्ग में हमीदुद्दीन चिश्ती, मीठे शाह की दरगाह भी है और दुर्ग में संत पीपा की समाधि भी स्थित है। यानी गागरोन दुर्ग के अंदर है वो संत पीपा की समाधि भी है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, तिम्मनगढ़ का किला कहाँ पर स्थित है? तिम्मनगढ़ का किला इंपॉर्टेंट है क्योंकि करौली जिले के अंदर है तिम्मनगढ़ का किला। इस दुर्ग का निर्माण बयाना के महाराज विजयपाल के पुत्र त्रिभुवनपाल या तिम्मनपाल ने ग्यारहवीं शताब्दी में करवाया था और करौली में मंडरायमल मंडरायल दुर्ग भी स्थित है जो ग्वालियर दुर्ग की कुंजी भी कहलाता है। यहाँ मर्दान शाह की मस्जिद है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यह है कि मर्दान शाह की मस्जिद कहाँ पर है? तिम्मनगढ़ का किला करौली में। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का एकमात्र दुर्ग जो मुस्लिम दुर्ग निर्माण पद्धति से बना हुआ है, मैगजीन दुर्ग है अजमेर के अंदर। वह एक मुस्लिम दुर्ग निर्माण की जो पद्धति है उसके आधार पर बनाया गया है मैगजीन दुर्ग। ये आर एस में पूछा गया क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, विजय स्तंभ किस किले में स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विजय स्तंभ भी इंपॉर्टेंट है और ये भी इंपॉर्टेंट है कि ये किस किले में स्थित है विजय स्तंभ, तो ये चित्तौड़गढ़ के किले में स्थित है विजय स्तंभ। अब देखिए स्तंभ है जो विजय स्तंभ, उसका निर्माण कुंभा ने सारंगपुर के युद्ध में चौदह सौ सैंतीस में मालवा के शासक महमूद खिलजी पर विजय के उपलक्ष्य में बनाया था। इसे भारतीय मूर्तिकला का विश्वकोश भी कहते हैं। महाराणा कुंभा द्वारा निर्माण कराया गया था विजय स्तंभ का चित्तौड़गढ़ के किले में। और सारंगपुर के युद्ध हुआ था चौदह सौ सैंतीस में, उसमें मालवा के शासक महमूद खिलजी को हराया था और विजय के उपलक्ष्य में यह विजय स्तंभ है वो बनाया था। भारतीय मूर्तिकला का विश्वकोश भी है। अगला क्वेश्चन है, भटनेर का दुर्ग किस जिले में है? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भटनेर का दुर्ग है वो हनुमानगढ़ जिले में है और उत्तरी सीमा के प्रहरी के रूप में विख्यात है। इस किले का निर्माण भूपत भाटी ने करवाया था और तैमूर के अपनी आत्मकथा तुजुक ए तैमूरी में इस किले के बारे में लिखा है कि मैंने इतना मजबूत व सुरक्षित किला पूरे हिंदुस्तान में नहीं देखा है। तुजुक ए तैमूरी ने लिखा है अपनी पुस्तक में कि मैंने इतना मजबूत व सुरक्षित किला पूरे हिंदुस्तान में नहीं देखा है। भूपत भाटी ने बनवाया था भटनेर का किला हनुमानगढ़ में। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में किस किले के पास जैविक उद्यान स्थित है? नाहरगढ़ का जो किला है उसके पास में जैविक उद्यान है। अगले जो क्वेश्चन है, जैसलमेर में पंद्रह सौ पचास में वहां के शासक लूणकर्ण ने के समय अर्धशाखा हुआ था, क्योंकि इसमें केसरिया तो हुआ था किंतु जौहर नहीं हुआ था। जैसलमेर में पंद्रह सौ पचास में वहां के शासक लूणकर्ण के समय अर्धशाखा हुआ था, क्योंकि केसरिया तो हुआ था किंतु जौहर नहीं हुआ था। तीसरा अर्धशाखा कंधार के शासक अमीर अली व राव लूणकर्ण के बीच हुए युद्ध के समय हुआ था। यह शाखा अर्धशाखा कहलाता है। इसमें वीरों ने केसरिया तो किया किंतु जौहर नहीं हुआ था। गुब्बारा, नुसरत, नागपल्ली, गजक नाम है। ये सभी किसके नाम है? गुब्बारा, नुसरत, नागपल्ली व गजक, ये जोधपुर दुर्ग की तोपों के नाम है। गुब्बारा, नुसरत, नागपल्ली और गजक, ये जोधपुर के तोपों, जोधपुर दुर्ग के अंदर जो तोप है उनके नाम है। अगला क्वेश्चन है, मोहम्मद खिलजी प्रथम ने राजस्थान के किस किले में एक कोट का निर्माण करवाकर उसका नाम मुस्तफाबाद रखा था? तो गागरोन दुर्ग का नाम। गागरोन का किला झालावाड़ में स्थित है और काली सिंध और आहू नदियों के संगम पर स्थित है। यह किला जलदुर्ग की श्रेणी में आता है और चौदह सौ चौवालीस में महमूद खिलजी ने इस पर विजय प्राप्त कर इसका नाम मुस्तफाबाद रखा था। किले में सूफी संत मीठे शाह की दरगाह भी है, हमीद हमीमुद्दीन चिश्ती की दरगाह है और औरंगजेब द्वारा निर्मित बुलंद दरवाजा भी है गागरोन दुर्ग में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित स्थानों को आगे उनके संबंधित जो दुर्ग है उनका सही युग्म कौन सा है वो हमें देखना है। जैसलमेर में मेहरानगढ़ नहीं है, जोधपुर में है मेहरानगढ़। उसके बाद में जूनागढ़ बीकानेर में है, जोधपुर में नहीं है। शेरगढ़ कोसवर्धन सही है और बीकानेर सोनारगढ़ ये गलत है। जैसलमेर का जो किला है वो सोनारगढ़ का किला है। उसके बाद में जोधपुर का किला मेहरानगढ़, मयूर ध्वजगढ़, मोर ध्वजगढ़ या गढ़ चिंतामणि है। बीकानेर में जूनागढ़ का किला है और लालगढ़ का किला है। अगला जो क्वेश्चन है वो है किले किलों के युग में तारागढ़ किले के नाम से जाने जाते हैं, तारागढ़ किले के नाम से जाने जाते हैं तो बूंदी और अजमेरू दुर्ग, यानी बूंदी में एक दुर्ग है और एक अजमेर में है, दो दुर्ग है जिन जिनका नाम सेम है तारागढ़ किला। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में चित्तौड़गढ़ के पश्चात सबसे बड़ा लिविंग फोर्ट कौन सा है? राजस्थान में चित्तौड़गढ़ के पश्चात सबसे बड़ा लिविंग फोर्ट है जैसलमेर का किला, जिसके अंदर लोग अभी भी रहते हैं। लिविंग फोर्ट इसलिए बोला जाता है क्योंकि अभी भी वहाँ पर लोग अपना निवास करते हैं, बसते हैं। राजस्थान के चित्तौड़गढ़ में भी रहते हैं और उसके बाद में जैसलमेर के किले में भी रहते हैं। अगला क्वेश्चन है, झालरापाटन में नौलखा दुर्ग की नींव किसने रखी थी? झालरापाटन में नौलखा दुर्ग है उसकी नींव पृथ्वी सिंह ने रखी थी। उसके बाद में है कवि श्यामलदास के अनुसार मेवाड़ के कुल चौरासी दुर्गों में से महाराणा कुंभा ने कितने दुर्गों का निर्माण करवाया था? कवि श्यामलदास कहते हैं कि मेवाड़ में चौरासी खंभों में से महाराणा कुंभा ने बत्तीस खंभों का निर्माण करवाया था। अगला जो क्वेश्चन है वह है कि वह किला जिसमें एक जैसे नौ महल है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नाहरगढ़ या सुदर्शनगढ़ दुर्ग है उसके अंदर नौ महल एक जैसे हैं। आर पी एस सी में पूछा गया क्वेश्चन है, सवाई माधो सिंह द्वितीय ने अपनी नौ पासवान रानियों के लिए एक जैसे नौ महल बनवाए थे। इस दुर्ग का निर्माण सवाई जयसिंह ने सत्रह सौ चौंतीस में करवाया था। इसे सुदर्शनगढ़ के नाम से भी जाना जाता है। सुदर्शनगढ़, नाहरगढ़। सवाई माधो सिंह द्वितीय ने नौ पासवान रानियों के लिए नौ महल बनवाए थे और इस दुर्ग का निर्माण जयसिंह ने सत्रह सौ चौंतीस में करवाया था। अगला क्वेश्चन है, मुगल शैली में राय सिंह द्वारा निर्मित दुर्ग कौन सा है? थर्ड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है, आर एस में भी पूछा गया क्वेश्चन है कि मुगल शैली में राय सिंह द्वारा निर्मित दुर्ग कौन सा है? तो जूनागढ़ बीकानेर का किला है। इस किले में हाथियों पर सवार जयमल राठौड़ व फतेह सिसोदिया की मूर्तियां हैं। इस किले में हर मंदिर हर मंदिर भी स्थित है, हर मंदिर है जूनागढ़ किले बीकानेर में। अगला क्वेश्चन है, किस किले का निर्माण महाराणा कुंभा ने अपनी पत्नी के लिए करवाया था? कुंभलगढ़ दुर्ग राजसमंद में है, जिसका निर्माण महाराणा कुंभा ने अपनी पत्नी के लिए करवाया था। अगला क्वेश्चन है, महाराणा कुंभा द्वारा निर्मित कीर्ति स्तंभ कहाँ पर स्थित है? चित्तौड़गढ़ किले में स्थित है कीर्ति स्तंभ। महाराणा कुंभा द्वारा निर्मित कीर्ति स्तंभ चित्तौड़गढ़ किले में स्थित है। मेवाड़ के महाराणा कुंभा ने चौदह सौ तैंतीस से अड़सठ के मध्य अपना जो काल पूरा किया था। उसमें मालवा विजय हुआ था चौदह सौ सैंतीस में। उसमें मालवा विजय के बाद चित्तौड़गढ़ दुर्ग में चौदह सौ चालीस से चौदह सौ अड़तालीस के मध्य विजय स्तंभ या कीर्ति स्तंभ का निर्माण करवाया था, जिसके मुख्य शिल्पकार थे जेता और उसके पुत्र नापा, पोमा और पूंजा थी। उसकी ऊंचाई है एक सौ बीस फीट। यहाँ पर नौ मंजिला है। इसे भारतीय मूर्तिकला का विश्वकोश भी कहते हैं। यानी कि दोस्तों लगभग क्वेश्चन यही आता है कि विजय स्तंभ किसने बनवाया, कहाँ पर है, कौन से किले में है, कब बनवाया था, किस लिए बनवाया था, उसकी ऊंचाई कितनी है, कितना मंजिल है, शिल्पकार कौन है, इसे उपनाम क्या है, भारतीय मूर्तिकला का विश्वकोश इसका उपनाम है। तो ये क्वेश्चन बनते हैं, बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं इस व्याख्या से, तो ये व्याख्या जरूरी है। दोस्तों ये क्वेश्चन आपको कैसे लगे कमेंट में ज़रूर बता दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर दें। इसी तरह के महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखने के लिए आप चैनल सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको जल्दी से जल्दी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिलते रहें। Thanks for watching. आपका दिन शुभ हो।